Hello friends and welcome back to the channel Kavya ki duniya. तो जी एक नए vlog के साथ शुरुआत कर रहे हैं हम। यहाँ पे टाइम है दोपहर के करीब बज रहे हैं 2:30 और दिन है ये मंगलवार का। तो जी तैयारी हो रही है शाम के डिनर की। अब यहाँ पे ये राजमा है। राजमा बहुत दिनों से सोचे बैठी थी कि राजमा चावल बनाऊंगी, क्योंकि काव्या का बहुत दिनों से मन हो रहा था कि उसे राजमा चावल खाने हैं। जब मैंने लास्ट टाइम मम्मी के यहाँ पे बनाए थे ना, तभी से बोल रही थी कि घर जाओगे तो राजमा चावल फिर से बनाना। अब घर आ गए तो उसने कई बार बोल दिया। इवन आए हुए भी मुझे 10 से 12 दिन हो गए हैं, लेकिन फिर भी जो है ना बना नहीं पाई मैं। अब चॉइस हो जाती है क्योंकि इनके पापा राजमा खाते नहीं हैं, बच्चे खाते हैं, और बच्चों की चॉइस अलग है, इनकी चॉइस अलग है। इसी वजह से कई बार ज़्यादा सोचना पड़ जाता है ये सब चीज़ें बनाने के लिए। तो बस यहाँ पे राजमा भिगो दिया है मैंने। अब फटाफट से मैं कर रही हूँ चाय की तैयारी। तो मेरी आदत पड़ गई है ये दोपहर की चाय पीने की मम्मी के यहीं से। पहले भी मैं बना लेती थी, मैंने बहुत बार आप सबको दिखाया भी है व्लॉग्स में, लेकिन अब जो है ना बीच में छूट सी गई थी आदत, लेकिन अब फिर से लग गई। तो मैं बना रही हूँ अपने लिए चाय। फटाफट से मैंने चाय का पानी चढ़ा दिया था और जैसे ही मैंने पानी वगैरह चढ़ाया चाय का, बच्चे बोल रहे हैं हम भी पियेंगे हम भी पियेंगे। तो काव्या तो कई बार मना ही कर देती है, कम ही चाय पीती है, ज़्यादा नहीं पीती, लेकिन आज उसको भी पीनी थी तो उसने बोल दिया। अब यहाँ पे मैंने चाय चढ़ा दी है, अदरक इसमें डाल दी है। गर्मी हो या सर्दी, बगैर अदरक की चाय नहीं लगती अच्छी, तो इसीलिए ना अदरक तो डलती डलती है। अब यहाँ एक नई चीज़ और आई घर में, तो गुड़हल का पेड़ लिया है इन्होंने और बोलते हैं कि गुड़हल का पेड़ जो है ना घर में रखते हैं तो अच्छा रहता है। और मैंने ना इसको यहीं पे लगा दिया। फिर ऊपर जाने के लिए ना छत पे बहुत ज़्यादा हो जाता है कि कई बार नहीं भी जाया जाता ना, तो इसी वजह से मैंने एक छोटी सी तुलसी और गुड़हल का पेड़ यहीं पे लगा दिया। तो जी यहाँ पे चाय तैयार है और मैंने अपनी चाय ग्लास में ली है, मैं हमेशा से ग्लास में ही पीती हूँ। और यहाँ दोनों की चाय। अब यहाँ पे टाइम हो रहा है शाम के करीब बज गए हैं 4:30। तो धैर्य सोया हुआ था और उर्वी काव्या गई थी ट्यूशन। उसके बाद मुझे लगाई भूख, तो मुझे लग रहा था अब मैं क्या ही खाऊं, तो सब्जी वगैरह रोटी खाने का मेरा मन नहीं था बिल्कुल भी। तो मैंने यहाँ पर सिंपल सी जो 2 मिनट मैगी होती है ना वो बनाई, क्योंकि ज़्यादातर ना ये 2 मिनट मैगी सिंपल वे में ही ज़्यादा अच्छी लगती है। ज़्यादा टमाटर प्याज छोक वोक के बनाते हैं ना वो थोड़ा अलग टेस्ट देती है और ये अलग। तो बस मेरा मन था आज ये खाने का। अब यहाँ पे किचन का हाल आप देख लो, बर्तन इतने हो गए थे, चाय वगैरह के बर्तन हैं, जो भी बच्चों ने खाना वगैरह खाया कर वो उनके टिफ़िन वगैरह सब यहीं पे थे। और बोतल जो पानी की है ना वो सिर्फ काव्या रखती है सिंक में, ये दोनों नहीं रखते हैं और उसकी बोतल हमेशा रोज़ धुल भी जाती है। तो यहाँ पे मेरी मैगी रेडी है और देखिए कितनी अच्छी टेस्ट, मतलब देखने में ना बहुत ही अच्छा लुक आ रहा था और खाने में भी इतनी ही टेस्टी बनी थी। तो चलिए मैं तो खा लेती हूँ, आइए आप लोग भी आ जाइए।
तो जी जब तक मैगी रेडी हुई बनके तब तक जो है ना मैंने किचन को समेट दिया सारा, मतलब टिफ़िन वगैरह सब धो दिए हैं। ये देखिए अब इस टोकरी में ये सूख भी जाएंगे सुबह तक। और यहाँ पे सिंक को भी क्लीन कर दिया है, पूरी किचन को साफ़ कर दिया है। तो जब तक मैगी बनी ना तो तब तक जो है ना ये काम सारा हो गया। अभी यहाँ मैगी मेरी रखी हुई है, मैंने अभी खाई नहीं है, बस अब खाने जा रही हूँ। तो जी इवनिंग का टाइम हो गया, करीब 6:45 बज रहे हैं। तब तक जो है ना मैंने यहाँ पे राजमा वगैरह अच्छे से धोया और एक बार और फिर उसके बाद जो है ना इसको बॉईल करने के लिए रख दिया। अब यहाँ पे फटाफट से मैंने ना बड़ा कुकर लिया है, क्योंकि छोटे कुकर में आज हो रही है थोड़ी दिक्कत, उसमें सीटियाँ वगैरह नहीं आ रही हैं, तो ये बड़ा ही कुकर रखना पड़ता है छोटी छोटी चीज़ों के लिए भी, वही ना उसमें ही हो जाता है काम तो सारा, लेकिन ये जो है ना लास्ट की चॉइस होती है बड़े कुकर को निकालने की। तो बस यहाँ पे 2-3 ग्लास मैंने इसमें पानी डाल दिया है। उसके बाद हल्का सा नमक डाल के मैंने इसको बॉईल होने के लिए रख दिया। और ये बॉईल होने में इतना टाइम लेता है जितना कि आप अगर जैसे कोई भी छोले से थोड़ा कम टाइम इसमें लगता है, क्योंकि छोले में थोड़ा ज़्यादा लगता है, वो थोड़े कैड़े गलते हैं, और ये जो है ना राजमा बहुत जल्दी से ना बिल्कुल मैश हो जाते हैं। तो 4 से 5 सीटियाँ मैंने लगाई इसमें। अब यहाँ पे धैर्य को खाना था आम, उसको आम इतने पसंद है ना, बस एक एक दिन में अगर होंगे ना घर में तो 3-3 4-4 खा जाता है। लेकिन मुझे ये भी लगता है कि फुंसी वगैरह ना निकले, इसी डर के मारे मैं कम देती हूँ, लेकिन कई बार होता है कि खुद ही लग जाता है लेने में। तो जी 7 बज गए करीब, यहाँ पे दिया बाती मेरी हो गई है, भगवान जी का नाम ले लिया है। तब तक सीटियाँ वगैरह आएंगी कुकर में, उससे पहले मैंने अपने सारे काम तैयार कर लिए, मतलब पूजा कर ली और फिर उसके बाद कूलर वगैरह भी सब भर लिया, क्योंकि पानी आया हुआ था। तो बॉयल होने वाले खाने में यही एक आसानी हो जाती है, जब तक वो बॉयल होता है तब तक जो है ना बाकी के सारे काम निपट ही जाते हैं। तो जी अब यहाँ कर लेते हैं ग्रेवी की तैयारी। तो ये 4 से 5 प्याज लिए हैं मैंने, एक पोती पूरा लहसुन लिया है, 2 टमाटर लिए हैं और छोटा सा अदरक लिया है। तो इन सारी चीज़ों को मैंने चॉप करके पीस लिया है और इसका एक फ़ाइन सा पेस्ट बना लिया है। अच्छा, पेस्ट जो है ना बिल्कुल रेड हो रहा है टमाटर की वजह से। तो यहाँ पे राजमा बॉईल हो चुके थे और बहुत अच्छे से ही बॉईल हो गए थे। तो जी अब कर लेते हैं राजमा को छोंकने की तैयारी। तो यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल लिया है भगोने में और सबसे पहले ना शुरुआत में मैंने इसमें डाली 2 से 3 इलायची। बता इसलिए रही हूँ क्योंकि वीडियो जो है ना ऑन करना भूल गई थी और बस मसाला जैसे इसमें आ गया तब मुझे याद आया वीडियो ऑन करना है। फिर उसके बाद ये जो पेस्ट मैंने इसमें डाला था लहसुन प्याज टमाटर का, वो सारा डाल दिया। फिर उसके बाद इसमें सूखे मसाले गए हैं, नमक मिर्च हल्दी और सूखा धनिया। एक और चीज़ एक्स्ट्रा इसमें गई थी गरम मसाला, क्योंकि गरम मसाला छोले या फिर राजमा वगैरह में ना थोड़ा अलग टेस्ट देता है। तो यहाँ पे मसाला देखे कितने अच्छे से भुन गया है, बहुत अच्छे से रेड जो प्लेट है ना इसकी, रेड जो परत होती है वो आ गई है इस पर। अब थोड़ी देर के लिए मुझे इसको और पकाना है ताकि ये जो परत है ना और गाढ़ी लाल हो जाए। तो जी देखिए बहुत अच्छे से पक गया है। अभी मैं इसमें राजमा ऐड कर दूँगी और राजमे का जो पानी था ना वो मैंने निकाल के फेंक दिया है, क्योंकि मैं वही वाला पानी कभी नहीं डालती। जैसे राजमे वाला बॉयल बहुत से मतलब उसी में वही डालते हैं ना पानी, कहते हैं अलग वो लगता है, बिल्कुल ठीक बनती है सब्जी, लेकिन मुझे नहीं अच्छा लगता। या तो मैं छोले बॉयल करूँ या राजमा, जो भी चीज़ है उनको निकाल ही देती हूँ उसका पानी, फिर उसके बाद अलग से फ्रेश पानी मैं इसमें डालती हूँ।
अब यहाँ पे राजमा ऐड किया, उसके बाद दो गिलास पानी मैंने इसमें ऐड किया। और मुझे जो है ना इसकी ग्रेवी थिक बनानी थी, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल सूखे हो जाएं राजमा तो वो नहीं अच्छे लगते। अब यहाँ इनको मंदी गैस पे रख कर दूँगी और तब तक जो है ना मैं कर लूँगी चावल छोंकने की तैयारी। तो चावल के लिए दोबारा से कुकर मैंने साफ़ कर लिया था, क्योंकि छोटा कुकर ख़राब है तो इसीलिए ना बड़े कुकर में ही बनाने पड़ रहे हैं। यहाँ पे जो है ना चावल बिल्कुल सिंपल वे से छुके हैं, मतलब रिफाइंड ऑयल डाला फिर उसके बाद चावल इसमें छोड़ दिए हैं। अच्छा, जीरा वगैरह मैंने कुछ भी यूज़ नहीं किया है चावल में, क्योंकि आज मुझे बिल्कुल प्लेन राइस खाने थे और मुझे ना ज़ीरा वगैरह के चावल कम ही पसंद होते हैं। जैसे कोई भी ऐसी चीज़ आलू की सब्ज़ी वगैरह हुई ना, इनमें तो ठीक लगते हैं, लेकिन जब वैसे राजमा छोले वगैरह के साथ बनते हैं ना तो बिल्कुल प्लेन राइस ही बनाती हूँ। अब यहाँ पे पानी डाल दिया है, जितने चावल थे उतने इसका डबल पानी डाल दिया, उसके बाद इसमें नमक ऐड कर दिया। तो जी राजमा कुछ इस तरीके का बना है। अब मैंने इसमें धनिया ऐड कर दिया है और राजमा जो है ना बहुत ही टेस्ट के साथ रेडी हुआ था। अब फटाफट से जो है ना बच्चों को प्लेट लगा देती हूँ, क्योंकि बच्चों को लगाई थी भूख, बहुत देर से बोल रहे थे मम्मा कब खाना रेडी होगा। जब उनकी पसंद का कुछ बनता है ना तो ऐसे ही करते हैं, बहुत जल्दी जल्दी मचाते हैं अब। लेकिन लास्ट में बच्चों का जो फीडबैक था ना वो मेरी मेहनत के अकॉर्डिंग ही मिला था, मतलब जितनी मेहनत मैंने की थी उतना उनको टेस्ट भी आ गया। राजमा चावल में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे और अच्छे बने थे, बल्कि मुझे भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आए थे। तो जी अब ये नेक्स्ट डे मॉर्निंग का क्लिप है, यहाँ पे मॉर्निंग का ही टाइम है और बच्चे गए हैं स्कूल। अब यहाँ पे जो है ना मैं लगी हूँ सफाई में। तो ये जो किचन स्लेब के नीचे वाला पोर्शन है ये बहुत ज़्यादा फैला लग रहा था मुझे और मैं सोच ही रही थी कब इसको साफ़ करूँ। तो यहाँ पे जो है ना लहसुन प्याज वगैरह और जो ये कट्टे वगैरह होते हैं ना, जैसे इनमें हम गेहूँ वगैरह ले आते हैं ना, तो ये भी मैं इधर ही रखती हूँ। उधर रख दूँगी ना चप्पल वगैरह रखने वाले के यहाँ, तो वहाँ पे गंदे हो जाते हैं, तो इसलिए धो वो के ना यहीं पे रखना होता। अब एक किचन स्लेब के इतना एरिया है नहीं जो मतलब कवर अप हो सके। अब इसी वजह से ना सामान थोड़ा थोड़ा इसी तरीके से रखना पड़ता है कि हाँ एडजस्टमेंट हो जाए। अब यहाँ पे ये जो प्याज की टोकरी है इसको बहुत दिनों से सोच रही हूँ कि इसको चेंज करूँगी, मतलब इसको हटाऊँगी, दूसरी इसकी जगह लेकर आऊँगी, लेकिन अब जो है ना मौका जब लगेगा तभी होगा ये। तो यहाँ पे ये जो चौकी है ना, जो मेरी इस पे सिलेंडर रखा हुआ था, तो सिलेंडर अब आ गया यहीं पे किचन स्लेब के नीचे, क्योंकि वहाँ पे लग गए हैं पेड़, तो इसीलिए ना ये जो चौकी है ना बैठने वाली, इसी के ऊपर मैंने लहसुन प्याज की टोकरी को रख दिया। अब जो है ना अच्छे से इसके नीचे से सफाई वफाई सब हो जाएगी। और जो भी एक्स्ट्रा डब्बे हैं, टिफ़िन है, उन सबको ना मैंने एडजस्ट करके रख दिया है यहीं पे, मतलब ऊपर ज़्यादा दिखाई ना दे। तीन ही टिफ़िन है, तीन की ज़रूरत होती है तो तीन ही टिफ़िन बाहर निकालूंगी, बाकी के सब रख दूंगी अंदर। और ये छोटे छोटे डब्बे जो है ना ये भी उलट पुलट हो रहे थे, जैसे बच्चों को कई बार मैगी वगैरह लेनी होती है ना तो वो डब्बे वगैरह छेड़ के इधर उधर कर देते हैं, तो ये भी अपनी जगह से हिल जाते हैं, फिर उसके बाद जो है ना फैलावा ही होता है। तो जी सारी चीज़ें एडजस्ट करने के बाद ना कुछ इस तरीके का लुक आया मेरे किचन में। ये देखो अब थोड़ा खुला खुला भी लग रहा है और ये नहीं लग रहा है कि ज़्यादा ना भरी भरी सी या ऐसा कुछ नहीं लग रहा है बिल्कुल भी। अब जो है ना मैंने जो भगोने वगैरह थे ना जो कम यूज़ होते हैं उनको मैंने यहाँ पे रख दिया है। और जो भी मतलब बड़े बर्तन हैं जो किचन वाले जो बर्तन का रैक है उसमें ना आए ना, उनको मैंने यहाँ पे सेट कर दिया अच्छे से। तो बस फटाफट से जो है ना मैंने इसमें झाड़ू भी लगा दिया, फटाफट से लगाऊंगी पोछा।
तो पहले जो है ना ये जो सारे डब्बे वगैरह हैं, बर्तन वगैरह साफ़ कर लेते हैं, क्योंकि ये डब्बे जो टिफ़िन है इसमें टोकरी में ना ये सारे एक्स्ट्रा हैं। अब इनको भी जिनको मुझे रखना है उनको मैं रखूँगी, बाकी के जो है ना फेंक दूँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा फैलावट तो तभी होता है जब हम एक्स्ट्रा चीज़ें रखते हैं। अब जिनकी ज़रूरत भी नहीं होती, हम औरतों की आदत यही होती है कि हाँ ये भी काम आ जाएगी, वो भी काम आ जाएगी। अब इसी उससे ना भीड़ भाड़ सी मच जाती है किचन में। तो इसीलिए आज मैंने सोचा था कि जो चीज़ रखने की सिर्फ वही रखूँगी। तो जी हम औरतों का ज़्यादातर टाइम ना किचन में निकलता है ना, तो इसी वजह से किचन की सफाई तो होती ही रहती है और जो भी चीज़ें होती हैं वो ध्यान में एकदम आ जाती हैं कि कल हमें ये करना है। तो इसी वजह से ना किचन हमेशा साफ़ सुथरा ही। तो जी बस फटाफट से अब बारी आ गई है पोछे की, तो पोछा लगा दूंगी, साथ ही साथ करूंगी अपने इस वाले वीडियो का भी यहीं पे एंड। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, बेल आइकन दबाना प्लीज़ मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye and take care.